राम मंदिर को लेकर मोदी सरकार पर आरएसएस लगातार दबाव बनाए हुए है। आरएसएस ने इस बार चेतावनी भरी लहजे में कहा है कि अगर राम मंदिर नहीं बना तो 1992 जैसा आंदोलन फिर से छेड़ा जाएगा। आरएसएस के बड़े नेता भैयाजी जोशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि हम सोच रहे थे कि दिवाली से पहले राम मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट से खुशखबरी आएगी, लेकिन फैसले में देर हो रही है, इसलिए सरकार के पास अध्यादेश या कानून लाने के अलावा कोई चारा नहीं है।
हमने कभी भी न्यायालय के निर्णयों की कोई उपेक्षा नहीं की है। हम संविधान का सम्मान करने वालों में से है। न्यायालय का भी एक जिम्मेदारी बनती है कि वो समाज की भावनाओं को भी सम्मानित करे। कानून बनाए, अध्यादेश की मांग करे, ये तो जिन्होंने की है उनका अधिकार है, वो कह सकते हैं। अगर और कोई विकल्प नहीं बचता है तो इस विकल्प पर विचार सरकार को आज नहीं कल कभी न कभी करना पड़ेगा, लेकिन कब करना ये उनका अधिकार है।
दोबारा आंदोलन किया जाएगा जिस तरीके से 92 में हमने आंदोलन देखा, क्या उसी तरीके से दोबारा आंदोलन किया जाएगा अगर इस मुद्दे पर जल्द फैसला नहीं होता है?
आवश्यकता पड़ी तो करेंगे।
भैयाजी जोशी ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें 5 बड़ी बातें कही। भैयाजी ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से जनवरी तक सुनवाई टाल दी है, उससे राम मंदिर पर प्रतीक्षा लंबी हो गई है। भैया जी ने आगे ये कहा कि जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के दौरान कहा कि उनकी प्राथमिकताएं अलग है, इससे हिंदू समाज आहत हुआ है। भैया जी ने यह भी कहा कि कोर्ट को हिंदुओं की भावना का ख्याल रखना चाहिए। भैया जी का यह कहना कि अगर विकल्प नहीं निकला तो अध्यादेश लाना होगा, एक तरह से सरकार पर दबाव की तरह है। भैया जी जोशी ने यह कहकर सरकार की नींद भी उड़ा दी कि जरूरत पड़ी तो राम मंदिर के लिए 1992 जैसा आंदोलन भी चलाया जाएगा। उधर BJP अध्यक्ष अमित शाह ने आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत से मुलाकात भी की। ऐसा माना जा रहा है कि इस मुलाकात में राम मंदिर मुद्दे पर चर्चा हुई। संघ ने जिस तरह से मंदिर निर्माण पर सख्त रुख अपनाया है, उसे देखते हुए यह बैठक बेहद अहम मानी जा रही है। 1992 जैसा आंदोलन करने के भैयाजी जोशी के बयान पर अयोध्या मामले के पक्षकार इकबाल अंसारी भड़क गए। इकबाल का कहना है कि क्या भैयाजी जोशी का यह बयान पीएम मोदी और सीएम योगी ने सुना है?
92 में मस्जिद तोड़ी गई थी, मुसलमानों के मकान लूटे गए थे, आगजनी किया गया था, 12 आदमी मारे गए थे, 250 मकान जलाए गए थे। तो ठीक है, फिर से दोबारा दोहराएं हम लोग भी जो है, क्या ये बात जो है, क्या माननीय प्रधानमंत्री जी भी सुने होंगे कि माननीय मुख्यमंत्री योगी जी भी सुने होंगे कि केवल जो है मीडिया के माध्यम से केवल जो है पब्लिक को सुनाया जा रहा है।
आरएसएस विचारक और राज्यसभा सांसद राकेश सिन्हा ने राम मंदिर निर्माण को लेकर संसद में प्राइवेट मेंबर बिल लाने की बात कही है, लेकिन सवाल है कि प्राइवेट मेंबर बिल का हश्र क्या होगा और इस बिल को किन किन दलों का समर्थन मिल पाएगा। यहां हम आपके सामने कुछ आंकड़ा रखना चाहते हैं। आजादी के बाद भारतीय संसदीय इतिहास में अब तक 14 प्राइवेट मेंबर बिल ही पास हो पाए हैं। आखिरी प्राइवेट मेंबर बिल अगस्त 1970 लोकसभा में 300 प्राइवेट मेंबर बिल आए थे, लेकिन इनमें से 96% पर बहस ही नहीं हो पाई। 14वीं लोकसभा में 328 प्राइवेट मेंबर बिल संसद में पेश हुए, लेकिन सिर्फ 14 पर ही बहस हो पाई। ऐसे में सवाल यह है कि अगर राकेश सिन्हा राम मंदिर निर्माण के लिए प्राइवेट मेंबर बिल लाते हैं तो क्या उन्हें समर्थन मिलेगा?
Congress और इसके समर्थक दल और छद्म धर्मनिरपेक्ष ताकत एक बार बार कहते हैं कि मंदिर बनाने का नाम तो लेते हैं लेकिन मंदिर कब बनाएंगे तारीख नहीं बताते हैं। तो मैंने उनसे पूछा, यदि मैं प्राइवेट मेंबर बिल लाता हूं तो क्या आप उसका साथ देंगे? आइन में से किसी पॉलिटिकल पार्टी ने साथ देने की बात तो दूर, इस प्रश्न को असंवैधानिक बता दिया।
राम मंदिर को लेकर जहां मोदी सरकार पर दबाव बढ़ता जा रहा है, वहीं योगी सरकार अयोध्या में एक खुशखबरी देने की तैयारी में है। यूपी BJP अध्यक्ष महेंद्रनाथ पांडे ने कहा है कि बस दिवाली का इंतजार कीजिए, आपको बड़ी खुशखबरी मिलेगी।
दिवाली की प्रतीक्षा करिए। मुख्यमंत्री जी ने, वो माननीय मुख्यमंत्री है, उन्होंने जो अपनी कार्य योजना बनाई है और शासन की कार्य योजना है और देश के श्रद्धालुओं के लिए है, मुख्यमंत्री के हाथों ही वो योजना जब सामने आएगी तो उचित होगा। उस खुशखबरी की दिवाली की शुभकामना के साथ प्रतीक्षा करिए।
दिवाली पर जिस खुशखबरी की बात सीएम योगी और महेंद्रनाथ पांडे कर रहे हैं, उसका खुलासा india news करने जा रहा है। दिवाली के मौके पर सीएम योगी अयोध्या में भगवान राम की विशालकाय प्रतिमा बनाने का ऐलान कर सकते हैं। ये भव्य प्रतिमा अयोध्या में सरयू तट पर बनाई जाएगी। भगवान राम की ये प्रतिमा 151 मीटर ऊंची होगी। इस प्रतिमा पर 330 करोड़ की लागत आएगी। सूत्रों से खबर है कि पर्यटन विभाग की तरफ से सीएम योगी के सामने राम मूर्ति को लेकर प्रेजेंटेशन दिया गया था। प्रेजेंटेशन में देश और दुनिया भर की 7 कंपनियों ने हिस्सा लिया। ऐसी खबरें हैं कि भगवान राम की इस भव्य प्रतिमा का सैंपल योगी ने फाइनल कर दिया है। rafael deal को लेकर Congress अध्यक्ष राहुल गांधी का सरकार पर हमला जारी है। राफेल के सौदे को लेकर अब राहुल ने एक और बड़ा आरोप लगाया है। दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर राहुल ने कहा कि राफेल बनाने वाली कंपनी डसॉल्ट ने घाटे में चल रही अनिल अंबानी की कंपनी को 284 करोड़ रुपए दिए, जिससे नागपुर में जमीन खरीदी गई। राहुल ने यहां तक कहा कि अनिल अंबानी और पीएम मोदी इस डील में पार्टनर हैं।
राफेल के सीईओ ने कहा था कि एचएल को परे करके अनिल अंबानी को कॉन्ट्रैक्ट देने का कारण था कि अनिल अंबानी जी के पास जमीन थी, कि अनिल अंबानी की कंपनी में डसॉल्ट ने 284 करोड़ रुपए डाला और उसी पैसे से अनिल अंबानी ने जमीन खरीदी। मतलब साफ डसॉल्ट का सीईओ साफ झूठ बोल रहा है। और बहुत बड़ा सवाल उठता है कि what is the capitalization of the company? 8 lakh रुपए की कंपनी में जो कुछ नहीं कर रही है, लॉस मेकिंग कंपनी है, उसमें 284 करोड़ रुपए डसॉल्ट ने क्यों डाले?
अब राहुल गांधी क्या कह रहे हैं उसे समझिए। राहुल गांधी कह रहे हैं कि रिलायंस डिफेंस जो अनिल अंबानी की कंपनी है उसे सौदे में शामिल करने का फैसला पहले लिया गया, फिर डसॉल्ट को बताया गया। उसके बाद जमीन की खरीद के लिए डसॉल्ट कंपनी ने ही रिलायंस डिफेंस को 284 करोड़ रुपए दिए। राहुल के मुताबिक जिस रिलायंस डिफेंस को सौदे में शामिल किया गया वो सिर्फ 8 लाख की कंपनी थी। अनिल अंबानी का ग्रुप भारी घाटे में चल रहा है। फिर ऐसा क्या हुआ कि लड़ाकू विमान बनाने के लिए रिलायंस डिफेंस जैसी कंपनी जिसके पास इसका कोई एक्सपीरियंस नहीं था वो सामने आई। राहुल के इस बयान के बाद डसॉल्ट की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई। कुल मिलाकर अभी तक राहुल गांधी ने rafael deal में 5 बड़े सवाल उठाए हैं। पहला सवाल, rafael deal की प्रक्रिया क्यों बदली गई? दूसरा सवाल, एचएएल को हटाकर रिलायंस डिफेंस को डील में क्यों शामिल किया गया? तीसरा सवाल, यूपीए के समय हुई डील से ज्यादा कीमत मोदी सरकार ने राफेल के लिए क्यों अदा की? चौथा सवाल, राफेल की कीमत और खरीद की पूरी प्रक्रिया क्या सार्वजनिक नहीं की जा रही? पांचवा सवाल, सीबीआई डायरेक्टर को क्या rafael deal की जांच की वजह से जबरन छुट्टी पर भेजा गया? BJP की तरफ से राहुल गांधी के सवालों का जवाब दिया गया।
रोज राफेल पर नया झूठ गढ़कर Congress बोल रही है, राहुल गांधी जी बोल रहे हैं। कोई उनकी राफेल की थ्योरी को खरीदने वाला नहीं है, झूठ का खरीदार कोई नहीं होता है। और ये साफ हो गया है कि Congress पूरी तरह एक्सपोज हुई है। राफेल के मुद्दे पर वो पूरे देश को गुमराह करना चाहती है।
समय चुनाव का है, लिहाजा राहुल के साथ पूरी Congress ने राफेल मुद्दे पर मोदी सरकार को घेरने के लिए ताकत झोंक रखी है। आज दिल्ली में पीएम आवास पर युवा Congress ने राफेल सौदे में घपले का आरोप लगाते हुए प्रदर्शन किया।
प्रधानमंत्री अनिल अंबानी को डायरेक्टली बेनिफिट दे रहा है। सुप्रीम कोर्ट जब पूछती है कि आप डिस्क्लोज क्यों नहीं करे, तो कह रहे हाँ डिस्क्लोज। चलो Congress पूछती है मत नहीं बताओ प्राइस आप, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से बढ़ के भी कोई है? इसी मुद्दे को लेकर हम प्रदर्शन है आवाम के बीच में।
500 करोड़ का जहाज 1600 करोड़ का किस तरीके से खरीदा गया है, अभी तक इसकी कोई जांच नहीं हुई है, कोई जवाब नहीं दे रही है भाजपा सरकार। और जब तक ये लोग जवाब नहीं देंगे हम इसी तरीके से प्रदर्शन करते रहेंगे।
Congress अध्यक्ष राहुल गांधी जिस समय राफेल सौदे पर पीएम मोदी को घेर रहे थे, ठीक उसी समय सुप्रीम कोर्ट से उनकी पार्टी और खुद उनके लिए बड़ी राहत की खबर आई। सीबीआई की ओर से सुप्रीम कोर्ट में बोफोर्स घोटाले की जांच फिर से शुरू किए जाने की मांग शीर्ष अदालत ने खारिज कर दी। सीबीआई ने इस साल की शुरुआत में याचिका दाखिल कर बोफोर्स केस की फिर से सुनवाई की अपील की थी, जिस पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सीबीआई 13 साल की देरी से अदालत क्यों आई है। इसी आधार पर कोर्ट ने सीबीआई की अर्जी खारिज कर दी। शीर्ष अदालत के इस फैसले के बाद माना जा रहा है कि बोफोर्स का जिन्न अब पूरी तरह दफन हो गया है। आरजेडी मुखिया लालू प्रसाद यादव के परिवार में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा। लालू के दोनों बेटों के बीच अनबन की खबरों के बाद अब तेज प्रताप और उनकी पत्नी का बिगड़ता रिश्ता सुर्खियों में है। लालू के बड़े बेटे तेज प्रताप की शादी को अभी मुश्किल से 6 महीने ही हुए हैं कि उनके अपनी पत्नी से तलाक लेने की खबर आ रही है। तेज प्रताप ने पत्नी ऐश्वर्या से तलाक लेने के लिए पटना सिविल कोर्ट में अर्जी दी है। अब यह पता नहीं चल पाया है कि तेज प्रताप और ऐश्वर्या के बीच ऐसा क्या हुआ कि तलाक तक की नौबत आ गई। फिलहाल खबर है कि दोनों के बीच सुलह की कोशिशें शुरू हो गई है। ऐश्वर्या के पिता चंद्रिका राय ने लालू के घर जाकर इस मामले पर बात की है। तेज प्रताप की शादी इसी साल 12 मई को पार्टी के विधायक और पूर्व मंत्री चंद्रिका राय की बेटी ऐश्वर्या से हुई थी, लेकिन अब तेज प्रताप ऐश्वर्या के साथ नहीं रहना चाहते। पूर्व केंद्रीय मंत्री और वरिष्ठ पत्रकार एमजे अकबर पर मीटू मामले में अब एक महिला ने रेप का आरोप लगाया है। रेप का आरोप लगाने वाली महिला पत्रकार अमेरिकी की नागरिक है और नेशनल पब्लिक रेडियो यानी एनपीआर की chief business editor Pallavi Gogoi है। पल्लवी ने अपने साथ हुई आपबीती के बारे में ट्वीट किया है।
के सिलसिले में पहुंचे थे। जब खबर पूरी हो गई तो अकबर ने मुझे स्टोरी पर चर्चा करने के लिए अपने होटल के रूम में बुलाया। उसने वहां मेरे साथ दुष्कर्म किया। मैं उनसे लड़ी, लेकिन वो बहुत ज्यादा पावरफुल था। इस घटना के बारे में पुलिस में शिकायत करने की बजाय मैं शर्मिंदगी से भर गई। मैंने इसके बारे में किसी को कुछ नहीं बताया। क्या कोई मुझ पर विश्वास करता? मैंने इसके लिए खुद को जिम्मेदार माना कि मैं क्यों होटल के कमरे में गई थी। इसके बाद वो कुछ महीनों तक मेरा शोषण करता रहा। मैं बहुत असहाय थी।
पल्लवी गोगोई के इस आरोप के बाद एमजे अकबर के बचाव में उनकी पत्नी मल्लिका सामने आई हैं। मल्लिका के मुताबिक।
मैं अब तक इस मामले पर चुप्पी साधे हुई थी, लेकिन वॉशिंगटन पोस्ट में पल्लवी गोगोई ने लेख लिखकर मेरे पति पर जबरन रेप का जो इल्जाम लगाया है, उसने मुझे सच के साथ बाहर आने के लिए मजबूर कर दिया। करीब 20 साल पहले पल्लवी की वजह से एक समय हमारे घर में तनाव की स्थिति पैदा हो गई थी। पल्लवी और मेरे पति के रिश्ते की भनक मुझे उसके देर रात फोन आने और मेरे सामने ही मेरे पति के लिए प्यार दर्शाने की वजह से लगी। इस रिश्ते की वजह से पूरे परिवार को बहुत दुख सहन करना पड़ा। मेरे घर हुई एशियन एज की एक पार्टी में कई युवा पत्रकार मौजूद थे। मैंने देखा ये दोनों बहुत करीब आकर डांस कर रहे थे, जिसे देख मुझे बहुत पीड़ा हुई। इसे लेकर मेरे पति से मेरा भारी विवाद भी हुआ, लेकिन बाद में उन्होंने परिवार को तवज्जो देने के फैसले को चुना। तुषिता और पल्लवी अक्सर मेरे घर आकर ड्रिंक करती थी, खाना खाती थी। मुझे कभी नहीं लगा कि उसका यौन शोषण हुआ है। मुझे नहीं पता वो झूठ क्यों बोल रही है।
इंडियन नेशनल लोकदल में आपसी तकरार खत्म होने का नाम नहीं ले रही। परिवार में चल रहे विवाद के बीच पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश चौटाला ने अपने दोनों पोतों सांसद दुष्यंत चौटाला और दिग्विजय चौटाला को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया है। उन्होंने तुरंत प्रभाव से दोनों को प्राथमिक सदस्यता भी रद्द कर दी है। साथ ही पार्टी की संसदीय समिति के नेतृत्व से भी हटा दिया है। दुष्यंत और दिग्विजय पर पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल होने का आरोप है। ओम प्रकाश चौटाला ने एक पत्र जारी कर कहा कि दुष्यंत चौटाला और दिग्विजय सिंह दोनों ने 7 अक्टूबर 2018 को चौधरी देवीलाल के जन्मदिवस पर गोहाना में आयोजित कार्यक्रम में अनुशासनहीनता दिखाई, साथ ही हुड़दंगबाजी भी की। दोनों ने पार्टी नेतृत्व के खिलाफ भी नारेबाजी की। इस मामले में मुझे किसी भी बाहरी प्रमाण की आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि मैं खुद उस आयोजन में मौजूद था। इस मामले में अनुशासन कार्रवाई समिति ने दोनों को दोषी पाया, जिसके बाद उन पर कार्रवाई की गई। इंडियन नेशनल लोकदल परिवार की खींचतान ओम प्रकाश चौटाला के जेल जाने के बाद शुरू हुई थी कि सत्ता किसे दी जाए। उनकी सत्ता के दो प्रमुख दावेदार हैं, उनमें एक छोटा बेटा अभय चौटाला और दूसरा बड़ा बेटा अजय चौटाला की पत्नी नैना चौटाला थी। चौटाला परिवार की सत्ता अभय चौटाला को मिली। इसी के बाद से चौटाला परिवार में घमासान चल रहा है। आंध्र प्रदेश के सीएम और टीडीपी अध्यक्ष चंद्रबाबू नायडू 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले विपक्ष को एकजुट करने की कोशिश में जुटे हैं। इसी कड़ी में नायडू ने आज लखनऊ में एसपी अध्यक्ष अखिलेश यादव से मुलाकात की। दोनों नेताओं की यह मुलाकात मुलायम सिंह यादव की मौजूदगी में हुई। ऐसे में इसके कई सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। सूत्रों के मुताबिक इस बैठक में दोनों नेताओं ने विपक्ष के महागठबंधन और BJP के खिलाफ लोकसभा चुनाव की रणनीति के मुद्दे पर मंथन किया। इससे पहले गुरुवार को चंद्रबाबू नायडू दिल्ली में Congress अध्यक्ष राहुल गांधी से भी मिले थे।
राजस्थान चुनाव से ठीक पहले मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। 2010 में नेशनल हाईवे के लिए जमीन देने के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने वसुंधरा और उनके सांसद बेटे दुष्यंत सिंह को नोटिस जारी किया है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई थी। याचिकाकर्ता ने आरोप लगाया था कि वसुंधरा और दुष्यंत ने धौलपुर के पास एक जमीन को गैर कानूनी रूप से अपना होने का दावा किया। इस जमीन को करीब 2 करोड़ में NHAI को बेच दिया गया। ये जमीन NHAI ने 2010 में NH 3 को चौड़ा करने के लिए खरीदी थी। याचिकाकर्ता ने अपील की थी कि वसुंधरा राजे और उनके बेटे दुष्यंत के खिलाफ इस मामले में FIR दर्ज की जाए। अब इसी को लेकर सर्वोच्च अदालत ने वसुंधरा और उनके बेटे के खिलाफ नोटिस जारी किया है। राजस्थान चुनाव की उल्टी गिनती चल रही है। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट का नोटिस वसुंधरा के खिलाफ विपक्ष को एक नया मुद्दा दे सकता है। पीएम मोदी ने दिल्ली के विज्ञान भवन से सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योगों के लिए सपोर्ट एंड आउटरीच इनिशिएटिव कार्यक्रम की शुरुआत की। पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए लघु उद्योग सेक्टर के लिए गए 12 बड़े फैसलों पर विस्तार से बात की। इस दौरान पीएम मोदी ने 59 मिनट में लोन पोर्टल की लॉन्चिंग का ऐलान किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि इस पोर्टल से लघु और मध्यम उद्यमों को 59 मिनट के भीतर 1 करोड़ रुपए तक के लोन की मंजूरी मिल जाएगी। MSME की तारीफ करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि इस सेक्टर की वजह से भारत एक इकोनॉमिक पावर हाउस बना हुआ है। यह आउटरीच प्रोग्राम 100 दिनों तक चलेगा और इसके तहत देश भर के 100 जिलों को कवर किया जाएगा। असम के तिनसुकिया में 5 लोगों की हत्या के विरोध में आज असम सहित पूर्वी राज्यों में भारी हंगामा हुआ। All India Assam Bengal student union ने इस घटना के विरोध में 12 घंटे का बंद बुलाया था। राज्य के ज्यादातर हिस्सों में बंद का असर देखा गया। बंद के समर्थन में कई जगहों पर लोगों ने टायर जलाए और रास्ते ब्लॉक कर दिए। गुवाहाटी में इस हत्या के विरोध में बड़ी तादाद में महिलाएं भी सड़कों पर उतरी और प्रदर्शन किया। हत्या के विरोध का असर सिर्फ असम में ही नहीं बल्कि बंगाल सहित कई पूर्वी राज्यों में भी दिखा। उग्रवादियों की इस कायराना हरकत के खिलाफ आम लोगों ने भी गुस्से का इजहार किया। बीती रात उल्फा उग्रवादियों ने असम के तिनसुकिया में एक ही परिवार के 3 लोगों सहित 5 लोगों की गोली मारकर हत्या कर दी थी। मारे गए सभी लोग बंगाली मूल के बताए जा रहे हैं। उग्रवादियों की गोलीबारी में एक शख्स घायल हो गया जिसका इलाज चल रहा है। पूरी घटना खेरबड़ी गांव की है। चश्मदीद के मुताबिक मारे गए लोग एक दुकान में बैठे हुए थे। उसी समय कुछ अज्ञात उग्रवादी वहां आए और उन्हें ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे ले गए और लाइन में खड़ा कर गोलियों से भून दिया और मौके से फरार हो गए। असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने ट्वीट कर इस हमले की कड़ी निंदा की है और पीड़ित परिवारों के प्रति संवेदना जताई है। उन्होंने कहा कि इस कायरतापूर्ण हिंसा के अपराधियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। हम इस तरह की कायराना हरकत को बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम हत्या के लिए जिम्मेदार लोगों को नहीं बख्शेंगे और जल्द ही उन्हें कानून के घेरे में लाकर कार्रवाई की जाएगी। वहीं पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने जहां एक तरफ इस हमले की निंदा की और दोषियों को तुरंत सजा देने की बात कही, तो दूसरी तरफ हमले को राजनीति से जोड़कर विपक्ष पर निशाना साधते हुए सवाल भी किया कि क्या यह हमला NRC की वजह से हुआ है।
असम में जो भी घटना घटित हुई है बहुत ही दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है और जानकारी प्राप्त होने पर तुरंत मैंने वहां के मुख्यमंत्री जी से बात की है और उनसे मैंने कहा कि पूरे मामले की तहकीकात की जानी चाहिए और कठोर से कठोर कार्रवाई की जानी चाहिए और जो भी इसके लिए अपराधी हों उन्हें बख्शा नहीं जाना चाहिए।
जम्मू कश्मीर में गुरुवार रात BJP के प्रदेश सचिव अनिल परिहार की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। आतंकियों ने रात करीब 8:30 बजे किश्तवाड़ जिले के तप्पल गली इलाके में BJP के प्रदेश सचिव अनिल परिहार और उनके भाई अजीत परिहार को गोली मार दी। इस हमले में BJP नेता और उनके बड़े भाई के मौके पर ही मौत हो गई। अनिल परिहार मूल रूप से किश्तवाड़ के ही रहने वाले थे और 2008 में उन्होंने यहीं से national panthers party के टिकट पर चुनाव भी लड़ा था। बाद में वो BJP में शामिल हो गए। बताया जा रहा है कि BJP नेता अपने भाई के साथ अपनी दुकान से वापस लौट रहे थे। उनके घर के पास ही आतंकियों ने उन पर अंधाधुंध फायरिंग की, जिसमें दोनों की मौत हो गई। हमले के बाद किश्तवाड़ जिले में कर्फ्यू लगा दिया गया है। वहीं सुरक्षा एजेंसियों की ओर से जम्मू संभाग के सभी जिलों में हाई अलर्ट घोषित किया गया है।
वो सफल नहीं होंगे, कितनी भी कोशिश कर लें वो सफल नहीं होंगे। और हमारे सैकड़ों BJP के कार्यकर्ताओं की हत्याएं की गई हैं, उन पर हमले किए गए हैं, सिर्फ इसीलिए कि BJP जम्मू एंड कश्मीर में अमन चाहती है, शांति चाहती है और जम्मू कश्मीर के लोगों को प्रगति की मुख्यधारा में शामिल करना चाहती है।
दक्षिण कश्मीर के पुलवामा में सुरक्षा बलों ने एक शक्तिशाली आईडी को समय रहते बर्बाद कर एक बड़ी आतंकी घटना को नाकाम कर दिया। आतंकियों ने सुरक्षा बलों के काफिलों को निशाना बनाने के लिए सड़क पर एक आईडी लगा रखी थी। पुलिस और सीआरपीएफ की ज्वाइंट पेट्रोलिंग टीम ने सड़क से गुजरते हुए इसका पता लगा लिया। उन्होंने उसी समय सड़क को आम आवाजाही के लिए बंद करते हुए बम निरोधक दस्ते को खबर की, जिसके बाद इस आईडी को डिफ्यूज कर दिया गया। 5 किलो की इस आईडी में आतंकियों ने आरडीएक्स के अलावा प्लास्टिक एक्सप्लोजिव का भी इस्तेमाल किया था। अगर यह आईडी न पकड़ी जाती और आतंकी अपनी साजिश में कामयाब रहते तो न सिर्फ सुरक्षा बलों को बल्कि आम लोगों को भी भारी नुकसान उठाना पड़ता। अब पूरे इलाके में सुरक्षा बल सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं। 26/11 हमले के मास्टरमाइंड आतंकी संगठन जमातुद-दावा के सरगना हाफिज सईद के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी हुआ है। यह वारंट राष्ट्रीय जांच समिति यानी एनआईए की एक अदालत ने जारी किया है। एनआईए कोर्ट ने हिजबुल मुजाहिदीन के मुखिया मोहम्मद यूनुस शाह और सलाउद्दीन के खिलाफ भी वारंट जारी किया है। दोनों आतंकियों के खिलाफ टेरर फंडिंग केस में यह वारंट जारी हुआ है। एनआईए ने इस मामले में हाफिज और सलाउद्दीन समेत 12 लोगों के खिलाफ बीती जनवरी में चार्जशीट दाखिल की थी। हाफिज और सलाउद्दीन पर टेरर फंडिंग के जरिए जम्मू कश्मीर समेत देश के कुछ दूसरे हिस्सों में अशांति फैलाने के लिए लोगों को उकसाने का आरोप है। साथ ही ये भी आरोप है कि इन दोनों ने पाकिस्तान में ट्रेंड किए गए आतंकियों की घाटी में घुसपैठ कराई और भारत के खिलाफ युद्ध छेड़ने की साजिश रची।
नक्सलियों ने पत्र जारी कर छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा में पत्रकार की हत्या पर माफी मांगी है। नीलवाया में हुई घटना के बाद नक्सलियों के दरभा डिवीजन की तरफ से यह पत्र सामने आया है, जिसमें लिखा गया है, सुरक्षा बलों के जवानों के लिए हमने एम्बुश लगाया था जिसमें पत्रकार फंस गए। पुलिस के द्वारा दुष्प्रचार किया जा रहा है कि नक्सलियों ने पत्रकारों को निशाना बनाया, जबकि पत्रकार हमारे मित्र हैं। भारत की कम्युनिस्ट पार्टी माओवादी दरभा कमेटी। 30 अक्टूबर को दंतेवाड़ा के अरणपुर थाना इलाके में नक्सलियों ने कवरेज के लिए निकले डीडी न्यूज की टीम पर हमला किया था। इस दौरान सुरक्षा बल के जवानों के साथ मुठभेड़ हुई थी। मुठभेड़ में मौके पर ही 2 जवान और डीडी का एक कैमरा पर्सन अच्युतानंद साहू की मौत हो गई थी। छत्तीसगढ़ के पंखाजुर में आज नक्सलियों ने बीएसएफ की टीम पर हमला कर दिया। बीएसएफ की टीम कोयली बेड़ा और मरकानार के बीच बन रही सड़क की पेट्रोलिंग में जुटी थी, तभी डूढ़ा गांव के पास आईईडी ब्लास्ट हुआ। इस घटना में 2 जवान घायल हो गए हैं। राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ सहित 5 राज्यों में चुनावी घमासान के बीच आज दिल्ली में सोनिया गांधी के घर 10 जनपद पर Congress के दिग्गज नेताओं की बड़ी बैठक हुई। Congress कोर ग्रुप की इस बैठक में मध्य प्रदेश के लिए Congress की लिस्ट को फाइनल अप्रूवल मिला। इसके साथ ही एमपी में दिग्विजय सिंह और ज्योतिरादित्य सिंधिया के बीच जिस विवाद की खबर सामने आई थी उस पर भी चर्चा हुई। india news को खबर मिली है कि सीईसी की इस बैठक में अलग से दिग्विजय सिंह और ज्योतिरादित्य सिंधिया को बिठाकर बात की गई। बातचीत के बाद कमलनाथ बोले कि मतभेद जैसी कोई बात नहीं है। 8-10 उम्मीदवारों पर उम्मीदवारों के नाम पर सहमति बनाने की कोशिश की जा रही है, जल्दी ही इसे सुलझा लिया जाएगा। Congress के वरिष्ठ नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया ने दिग्विजय सिंह के साथ मतभेद को लेकर सफाई दी है। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने india news से कहा कि उनके और दिग्विजय सिंह के बीच कोई झगड़ा नहीं है। उनके मुताबिक टिकट बंटवारों में 200 उम्मीदवारों की लिस्ट पर मिलजुल कर फैसला लिया गया है। मध्य प्रदेश में BJP की पहली लिस्ट आते ही कोहराम मच गया। BJP ने पहली लिस्ट में 177 उम्मीदवारों के नाम जारी किए हैं। 230 विधानसभा सीटों में से 53 सीटों पर प्रत्याशी अभी तय नहीं किए गए हैं। खास बात यह है कि BJP ने शिवराज सरकार के 3 मंत्रियों को इस बार टिकट नहीं दिया है। इन तीनों मंत्रियों समेत 36 विधायकों की टिकट BJP ने काट दिए हैं। इस बार आधा दर्जन महिला विधायकों का टिकट BJP ने काट दिया है। जिन 3 मंत्रियों के टिकट कटे हैं उनमें ग्वालियर पूर्व से माया सिंह भी है, जो मध्य प्रदेश की जो राजस्थान की सीएम वसुंधरा राजे की मामी है। शिवराज सरकार के एक और मंत्री हर्ष सिंह का भी टिकट कटा है। हालांकि उनकी जगह उनके बेटे विक्रम सिंह को प्रत्याशी बनाया गया है। वन मंत्री गौरीशंकर शेजवार का भी टिकट कटा है और उनकी जगह उनके बेटे मुदित शेजवार को प्रत्याशी बनाया गया है। सीएम शिवराज सिंह को एक बार फिर उनकी परंपरागत सीट बुधनी से उम्मीदवार बनाया गया है। व्यापम घोटाले के आरोपी पूर्व मंत्री लक्ष्मीकांत शर्मा के भाई उमाकांत को सिरोंज से प्रत्याशी बनाया गया है। BJP ने हाल में शामिल हुए 3 निर्दलीय विधायकों को भी टिकट दिया है। BJP के बुजुर्ग नेता बाबूलाल गौर की सीट गोविंदपुरा पर अभी प्रत्याशी की घोषणा नहीं हुई है।
मध्य प्रदेश में कई विधायकों के टिकट कटने के बाद BJP में बगावत भी शुरू हो गई है। शमशाबाद से सूर्य प्रकाश मीणा का टिकट कटने के बाद उनके समर्थक बेहद नाराज हैं। मीणा के समर्थन में सैकड़ों BJP नेता और कार्यकर्ता विदिशा में BJP के जिला कार्यालय पहुंचे और अपना इस्तीफा लिखना शुरू कर दिया। एक साथ इस्तीफों की झड़ी से BJP में हड़कंप का माहौल है। मध्य प्रदेश में BJP ने Congress में बड़ी सेंधमारी की है। Congress के पूर्व सांसद प्रेमचंद गुड्डू BJP में शामिल हो गए हैं। प्रेमचंद गुड्डू अनुसूचित जाति के प्रभावशाली नेता हैं और मालवा में उनका प्रभुत्व माना जाता है। प्रेमचंद Congress महासचिव दिग्विजय सिंह के करीबी रहे हैं, लेकिन अब उन्होंने BJP का दामन थाम लिया। दिल्ली में केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, थावरचंद गहलोत और कैलाश विजयवर्गीय की मौजूदगी में गुड्डू ने BJP की सदस्यता ले ली। गुड्डू के बेटे और मध्य प्रदेश यूथ Congress के अध्यक्ष अजीत ने भी BJP की सदस्यता ले ली है। BJP का दामन थामते ही प्रेमचंद गुड्डू ने Congress पर निशाना साधा और इसे एलिट लोगों की पार्टी करार दिया।
Congress की रीति नीतियों में चेंज आया है। तमाम सारे बड़े जो क्लिष्ट क्लास के लोग जो वहां पे Congress को चला रहे हैं, ना वो गरीबों की भावना समझते हैं, ना दलितों की भावना समझते हैं। और आज हालत ये है कि राजा महाराजाओं को टिकट के लिए वहां पे लड़ाई लड़ना पड़ती है, तू तू मैं मैं करना पड़ती है।
राजस्थान की सीएम वसुंधरा राजे फिर से सत्ता हासिल करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही हैं, तो उनके सांसद बेटे दुष्यंत सिंह लोगों पर ही भड़कते दिख रहे हैं।
कुर्सी पर बैठे ये शख्स हैं झालावाड़ के सांसद दुष्यंत सिंह। दुष्यंत झालावाड़ में BJP के प्रचार प्रसार में जुटे थे। इसी दौरान टी शर्ट पहना एक शख्स दुष्यंत के सामने शिकायतों का पिटारा खोलकर खड़ा हो गया। इस पर दुष्यंत भड़क गए और उन्हें वहां से चले जाने को कह दिया।
तुम बैठ जाओ, तुम चलो, नहीं तो और लोग काम करो, चलो तुम बैठ जाओ, तुम चलो, नहीं तो और लोग काम करो, चलो।
दुष्यंत भड़के तो उनके साथ आए कुछ नेता भी इस शख्स को हड़काने लगे। इसके बाद तो इस फरियादी ने खरी खोटी सुनाने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी।
अरे तो वोट हमने भी दिए मैडम को, गलत बात मत करो आप। वोट मैंने दिया, मेरी फैमिली ने दिया, हमने दिए, मेरी माँ ने दिया, मेरी मिसेज ने दिया और BJP को दिया, सांसद साहब को दिया। ऐसे गलत बात कर रहे हो आप।
चुनाव को देखते हुए राजस्थान में BJP ने बूथ महासंपर्क अभियान छेड़ा है। केंद्रीय मंत्री और राजस्थान में BJP के चुनाव प्रभारी प्रकाश जावड़ेकर ने जयपुर से बूथ महासंपर्क अभियान की शुरुआत की। इस अभियान के तहत BJP नेता मतदाताओं से सीधा संवाद कर रहे हैं। भरतपुर में भी BJP नेताओं ने बूथ महासंपर्क अभियान चलाया और वसुंधरा सरकार की उपलब्धियां गिनाई। उदयपुर में मध्य प्रदेश के गृहमंत्री राजस्थान के गृहमंत्री गुलाबचंद कटारिया ने महासंपर्क अभियान चलाया और घर घर घूमकर लोगों से वोट की अपील की।
छत्तीसगढ़ में Congress के टिकट के ऐलान के साथ ही बिलासपुर में मौजूद Congress भवन में पार्टी कार्यकर्ताओं के गुट ने जमकर तोड़फोड़ की। टिकट न मिलने से नाराज कार्यकर्ताओं के एक गुट ने कई पदाधिकारियों के दफ्तर में ताला लगा दिया। आज ही पार्टी ने बिलासपुर, कोंटा और बिल्हा जिले की विधानसभा सीटों के लिए टिकट का ऐलान किया था। इसमें बिलास से राजेंद्र शुक्ला, कोंटा से विभोर सिंह और बिलासपुर से शैलेश पांडे के नाम पर घमासान मचा हुआ है। बिलासपुर में अटल श्रीवास्तव को टिकट मिलना था। तोड़फोड़ और बवाल करने वालों में उन्हीं के समर्थक ज्यादा हैं। Congress ने छत्तीसगढ़ में अजीत जोगी की पत्नी रेणु जोगी का टिकट काट दिया है। आज छत्तीसगढ़ के लिए उम्मीदवारों की आखिरी लिस्ट जारी की गई। इसमें कोंटा की विधायक रेणु जोगी की जगह पार्टी ने विभोर सिंह को मैदान में उतारा है। रेणु जोगी का टिकट काटे जाने के कयास पहले से ही लगाए जा रहे थे। रेणु अब अजीत जोगी की पार्टी सीजेसी यानी छत्तीसगढ़ जनता Congress के टिकट पर मैदान में उतरेंगी। दिल्ली के बवाना में 29 अक्टूबर को हुई महिला टीचर के कत्ल की गुत्थी पुलिस ने सुलझा ली है। इस हत्या को लेकर सनसनीखेज खुलासा हुआ है।
इस नकाब के पीछे छिपे खूबसूरत चेहरे की असलियत जब जमाने के सामने आई तो हर कोई हैरान रह गया। पेशे से मॉडल एंजल नाम की इस महिला ने अपने प्यार को पाने के लिए एक महिला के कत्ल की खौफनाक साजिश रच डाली। एंजल का मंजीत नाम के इस प्रॉपर्टी डीलर से पिछले 5 साल से प्रेम प्रसंग चल रहा है। मंजीत की पत्नी सुनीता को इस बात की भनक लग गई। आए दिन इस बात को लेकर दोनों के बीच झगड़ा होता था। ऐसे में सुनीता को अपने रास्ते से हटाने के लिए एंजल ने उसके कत्ल की सुपारी दे डाली। 10 लाख में सौदा तय हुआ और बीती 29 अक्टूबर को बवाना इलाके में सुनीता को उस वक्त गोली मार दी गई जब वो स्कूटी से स्कूल जा रही थी। इस पूरी साजिश में एंजल के पिता भी शामिल थे। पुलिस ने तीनों को गिरफ्तार कर लिया है और अब उन सुपारी किलर्स की तलाश की जा रही है जिन्होंने सुनील की हत्या की थी।
बिहार की राजधानी पटना में एक महिला कांस्टेबल की मौत पर जमकर बवाल हुआ और पटना पुलिस लाइन जंग का मैदान बन गई।
पटना में पुलिस ही पुलिस की दुश्मन बन गई। जो पीट रहे हैं वो भी पुलिस वाले हैं और जो पिट रहे हैं वो भी। मामला एक महिला कांस्टेबल की मौत से जुड़ा है। आरोप है कि महिला पुलिस की तबीयत खराब थी, इसके बावजूद उसे छुट्टी नहीं मिली और इलाज न मिलने के चलते उसकी मौत हो गई। इसी के बाद पुलिस कर्मियों का गुस्सा फूट पड़ा। गुस्साए पुलिस कर्मियों ने पुलिस लाइन में जमकर तोड़फोड़ की। आला अफसर सामने आए तो उन्हें भी नहीं बख्शा। जवानों के हमले में कमांडेंट का सिर फूटा तो एक डीएसपी और कई पुलिस कर्मियों को भी गंभीर चोटें आई। लाठी डंडे से लैस पुलिस कर्मियों ने अधिकारियों को खदेड़ दिया। आक्रोशित पुलिसकर्मी सड़क पर भी उतरे और आम लोगों की गाड़ियों को भी निशाना बनाया।
हाँ बतवाइए।
खाकी वर्दी वालों ने पटना में पुलिस लाइन में न सिर्फ अफसरों से मारपीट की बल्कि जमकर तोड़फोड़ की, जिसका जायजा लिया हमारे संवाददाता शिवपूजन झा ने।
पटना की पुलिस लाइन में आखिर किस तरीके का बवाल मचा होगा, इसकी तस्वीर हम आपको दिखाना चाहते हैं। कई गाड़ियां हैं, तकरीबन एक दर्जन ऐसी गाड़ियां हैं जिसे पूरी तरह से पलट दिया गया है, शीशे तोड़ दिए गए हैं। ये आला अधिकारियों की गाड़ियां हैं जो यहाँ पुलिस लाइन में पार्क की गई थी, लेकिन जब यहाँ जबरदस्त तरीके से बवाल कटा, जो नए रिक्रूट पुलिसकर्मी हैं उन्होंने बवाल काटना शुरू किया, उसके बाद गाड़ियों तक को नहीं छोड़ा गया, तमाम शीशे तोड़ दिए गए, कई गाड़ियों को पलट दिया गया है। ये देखिए, आपको दिखाना चाहते हैं पटना सिटी के एसपी, जिन्हें भागना पड़ गया था क्योंकि जबरदस्त तरीके से उनकी गाड़ी पर भी पथराव किया गया और वो पैदल ही यहां से भाग गए। ये एसपी रूरल जो है उनकी गाड़ी है। बहुत सारी गाड़ियां हैं इस पूरे परिसर में और कई घंटों की मशक्कत के बाद जब आला अधिकारी यहां पर पटना के जो एसएसपी हैं मनु महाराज, वो खुद यहां पर आए, 15 मिनट तक बाहर चहलकदमी की, उसके बाद हालात को किसी तरीके से नियंत्रण में। वहीं आला अधिकारी सीधे तौर पर यह कह रहे हैं कि जो वीडियो फुटेज है उसमें चिन्हित किया जाएगा ऐसे अधिकारियों को जिन्होंने ऐसे पुलिसकर्मी को जिन्होंने ये वैंडलिज्म किया और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी।
तो नेहले पे देहला में फिलहाल एक ब्रेक, ब्रेक के बाद भी विस्तार और रफ्तार से खबरें जारी हैं। दिल्ली के जहांगीरपुरी में PM 2.5 144 और PM 10 289 record किया गया। आनंद विहार में यह आंकड़ा 156 और 344 का है। दिल्ली के मंदिर मार्ग में PM 2.5 134 तो PM 10 200 दर्ज हुआ। पंजाबी बाग इलाके में PM 2.5 150 और PM 10 324 रहा। आरकेपुरम में यह आंकड़ा 204 और 364 दर्ज हुआ। नजफगढ़ में यही आंकड़ा 164 और 345 रिकॉर्ड किया गया। ओखला फेज 2 में PM 2.5 145 तो PM 10 313 मापा गया। द्वारका के सेक्टर 8 में आंकड़ा 162 और 447 का रहा। एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो दिल्ली में आंकड़ा 370 का रहा, जो कि बहुत खराब की श्रेणी में आता है। एनसीआर के फरीदाबाद में AQI 406 रहा, जो कि खतरनाक लेवल पर है। गुड़गांव में एयर क्वालिटी इंडेक्स 386 मापा गया, जो कि बहुत खराब स्थिति है। गाजियाबाद में भी स्थिति खराब है और यहां AQI 370 दर्ज किया गया है। ग्रेटर नोएडा में भी एयर क्वालिटी इंडेक्स 376 दर्ज हुआ। नोएडा में AQI का स्तर 366 को पहुंच गया, जो कि बहुत खराब लेवल में आता है। यूपी के कानपुर में स्थिति और भी खतरनाक है, यहां एयर क्वालिटी इंडेक्स 416 रहा। यूपी की राजधानी लखनऊ में भी आबो हवा बहुत खराब है और यहां AQI 336 दर्ज हुआ। दिल्ली को प्रदूषण से मुक्ति दिलाने के लिए इलेक्ट्रिक बस का ट्रायल रन शुरू हो गया है। दिल्ली के रूट नंबर 522 पर आज ट्रायल के तौर पर एक ई बस चली। दिल्ली के परिवहन मंत्री कैलाश गहलोत ने भी ई बस की सवारी की। मार्च 2016 में जब दिल्ली के परिवहन मंत्री गोपाल राय थे तब भी ई बस का ट्रायल रन हुआ था, लेकिन तब ये प्रोजेक्ट ठंडे बस्ते में चला गया था। हालांकि मौजूदा परिवहन मंत्री का कहना है कि ट्रायल के बाद 1000 ई बसों का टेंडर किया जाएगा।
यूपी के गोंडा में टैक्सी स्टैंड पर मामूली विवाद में मारपीट का वीडियो वायरल हो रहा है। गोंडा लखनऊ मार्ग पर स्थित टैक्सी स्टैंड पर सवारी बैठाने को लेकर हुए विवाद में जीप ड्राइवर और ठेकेदार के बीच जमकर लात घूंसे चले। इस दौरान मौके पर मौजूद लोग तमाशबीन बने रहे। हैरानी की बात यह रही कि यह सारा हंगामा एसपी ऑफिस से महज 500 मीटर की दूरी पर हुआ और कोई भी पुलिस वाला मौके पर नहीं पहुंचा। यूपी के बागपत से गुंडागर्दी की लाइव तस्वीरें सामने आई हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि एक युवक की कुछ लोग बुरी तरह से पिटाई कर रहे हैं। जिस शख्स को पीटा जा रहा है उसका नाम अनुज है। करीब आधा दर्जन युवकों ने बाइक से जा रहे अनुज को रोका और फिर पिटाई शुरू कर दी। पिटाई की वजह साफ नहीं हुई है। हरियाणा के मेवात में दो गुटों के बीच खूनी झड़प का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। मामला नीमखेड़ा गांव का है, जहां नाली का पानी निकलने को लेकर दो पड़ोसियों के बीच विवाद हुआ। इस मामले में कुल 7 लोग घायल हैं, जिसमें एक की हालत गंभीर है। गंभीर साकिर को दिल्ली के सफदरजंग रेफर किया गया है। आइए अब आपको दुनिया के पहले फोल्डिंग मोबाइल का दीदार करवाते हैं। चीन की कंपनी ने दुनिया का पहला फोल्ड हो सकने वाला स्मार्टफोन लॉन्च किया है, जिसका नाम फ्लेक्स पाई है। ये फोन सामान्य मोबाइल से बड़ा है, लेकिन फोल्ड होने पर इसे स्मार्टफोन के साथ साथ टैबलेट के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। 7.8 इंच के इस फोन की कीमत 95,000 से शुरू होकर 1,37,000 रुपए तक है। चीन के पेइचिंग में एक बस ड्राइवर से महिला यात्री की झड़प ने 13 लोगों की जान ले ली। देखिए दिल दहला देने वाली खबर।
50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ रही ये बस देखते ही देखते पुल की रेलिंग तोड़ते हुए सैकड़ों फीट नीचे नदी में जा गिरी। इस हादसे में 13 लोगों की मौत हो गई, जबकि 2 लोग अभी भी लापता हैं। ऐसे हादसे आपने पहले भी देखे होंगे, लेकिन जिस वजह से हादसा हुआ वो बेहद चौंकाने वाली है। हादसे की वजह बनी है बस के ड्राइवर और एक महिला यात्री के बीच हुई झड़प। हुआ यूं कि बस में सवार एक महिला यात्री अपने स्टॉप पर नहीं उतर पाई तो ड्राइवर से लड़ने लगी। दोनों के बीच हाथापाई होने लगी। दोनों एक दूसरे को मारने पीटने लगे, जिसके चलते ड्राइवर नियंत्रण खो बैठा और बस देखते ही देखते पुल की बाउंड्री तोड़कर सीधे नदी में जा गिरी और 13 लोगों की मौत हो गई। बस ड्राइवर और महिला यात्री की जरा सी गलती ने 13 बेकसूर लोगों की जान ले ली।
हिमाचल प्रदेश के मनाली में मौसम की पहली बर्फबारी हुई है। मनाली के साथ साथ आसपास के इलाकों में भी जबरदस्त बर्फबारी हुई है। बर्फबारी की वजह से पारा शून्य से नीचे तक चला गया। वहीं बर्फ पड़ने से सड़कों पर सफेद चादर बिछ गई है। बर्फबारी की वजह से मनाली लेह मार्ग भी बंद हो गया है।
अभिनेता आमिर खान अपनी फिल्मों को लेकर हमेशा कुछ न कुछ नया करने की कोशिश करते हैं। दीपावली पर रिलीज होने वाली उनकी फिल्म ठग्स ऑफ हिंदुस्तान के प्रमोशन को लेकर भी आमिर ने कुछ ऐसा ही किया है। आमिर ने इसके लिए गूगल से करार किया, जिसके तहत फिल्म में आमिर का किरदार फिरंगी मल्लाह अपने गधे के साथ गूगल मैप के यूजर्स को रास्ता बताता नजर आएगा। भारत में ऐसा पहली बार होगा जब किसी फिल्म का पात्र आपको गूगल मैप पर नजर आएगा। तो नेहले पे देहला में आज के लिए इतना ही, लेकिन आगे की खबरों के लिए चलते हैं सुशांत के पास।